दोस्तों Tiger 3 की advance booking की रिपोर्ट आ गई है सामने और पहले ही दिन Tiger 3 इतनी कमाई कर चुकी है जितनी बॉलीवुड की बड़ी बड़ी फिल्में अपने पूरे लाइफ टाइम में नहीं कमा पाती हैं। तो आखिर कितना कमा रही है सलमान यानी बॉलीवुड के भाईजान की फिल्म पहले दिन, बताएंगे इस video में। अगर आप भी हैं सलमान खान के फैन तो इस video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कॉमेंट करके बताएं कि जवान ज्यादा बेहतर होगी या फिर दोस्तों Tiger 3। अब चलिए video को शुरू करते हैं। अब दोस्तों Tiger 3 सिनेमाघरों में लगने वाली है। सिनेमाघरों में लगने से पहले advance booking होती है और advance booking की जो रिपोर्ट सामने आ रही है वो ऐसा इशारा कर रही है कि Tiger 3 यहां पर दोस्तों हल्के में मत लीजिएगा इसको, ये फिल्म बहुत लंबा जाने वाली है। क्योंकि दोस्तों जिस तरीके से बॉक्स ऑफिस पर कमाई होने वाली इस फिल्म की, ये सारे रिकॉर्ड तोड़ देने वाली है, आप बात लिख कर ले लीजिए। क्योंकि जिस तरीके से advance booking का क्रेज देखने को मिल रहा है, इससे कंफर्म हो चुका है दोस्तों कि यह फिल्म अपने पहले ही दिन दोस्तों बॉलीवुड के बड़े बड़े रिकॉर्ड्स तोड़ने वाली है। और जिस तरीके से इसका वर्ल्ड वाइड जो कलेक्शन होने वाला है वो काफी ज्यादा ऊपर रहने वाला है, क्योंकि मिडिल ईस्ट कंट्रीज में इसका चर्चा काफी ज्यादा आम हो चुका है दोस्तों। अब बात करें फिल्म की तो यशराज फिल्म्स के बड़े बैनर के तले ये फिल्म बन रही है और इस फिल्म के स्टार कास्ट ही अपने आप में इस फिल्म को हजार करोड़ बनाने के लिए आसान होने वाली है। क्योंकि फिल्म में दोस्तों कास्ट के तौर पर सलमान खान, इमरान हाशमी, कटरीना कैफ, आशुतोष राणा जैसे बड़े बड़े एक्टर मौजूद हैं। उसके अलावा दोस्तों फिल्म का जो बजट है वो बजट भी हल्का नहीं है, क्योंकि इस फिल्म में दोस्तों 300 करोड़ का बड़ा बजट लगाया गया है, जो कि अपने आप में एक बिग बजट फिल्म इस फिल्म को बना देता है। और इस फिल्म के स्टोरी भी दोस्तों काफी ज्यादा कनेक्ट की गई है, जिससे दोस्तों जो पुरानी ऑडियंस है वो भी इस फिल्म को देखने आने वाली है। क्योंकि दोस्तों फिल्म को जो है यहाँ पर दोस्तों एक सीक्वल बताया जा रहा है, एक था टाइगर का जो कि 2012 में आई थी, उसके बाद टाइगर जिंदा है वो 2017 में आई थी, और अब ये जो यहाँ पर दोस्तों वाईआरएफ का स्पाई यूनिवर्स है उसकी ये पांचवी फिल्म रहने वाली है दोस्तों। और इस फिल्म में वॉर और जो पठान है उसके इवेंट्स के बाद के इवेंट्स को दिखाया जाएगा। और दोस्तों इससे कंफर्म हो चुका है कि फिल्म जो है वो ऑल ओवर द इंडिया काफी कमाई करने वाली है, क्योंकि इन चारों फिल्मों के जो फैंस हैं वो एक साथ इस फिल्म को देखने आएंगे, क्योंकि ये इसी यूनिवर्स का पार्ट रहने वाली है। और दोस्तों जिस तरीके से फिल्म जो है वो यहाँ पर रिलीज होगी उससे काफी ज्यादा यहाँ पर कमाई कर सकती है। लेकिन अगर आप इस फिल्म के रिलीज होने से पहले ही इसके यहाँ पर दोस्तों advance booking की तरफ चलें तो इसका क्रेज बहुत ज्यादा है। दरअसल दोस्तों क्रेज इतना ज्यादा है कि यहाँ पर दोस्तों सुबह सात बजे से शोज रख लिए गए हैं मिडिल ईस्ट कंट्रीज में, जो कि अमूमन बहुत कम होता है। अब दोस्तों अगर आप देखोगे तो रिलीज के अभी भी यहाँ पर दोस्तों बाईस दिन बचे हुए हैं, लेकिन अभी से ही advance booking स्टार्ट हो गई है और विदेशों में advance booking खुलने की वजह से फिल्म की कुछ जानकारियां भी बाहर आ गई हैं। जैसे दोस्तों फिल्म का रन टाइम, रन टाइम जो होने वाला है दोस्तों इस फिल्म का वो यहाँ पर दोस्तों पठान से ज्यादा रहने वाला है, जिससे कंफर्म हो चुका है दोस्तों कि Tiger 3 जो है वो पठान से लंबी फिल्म होने वाली है और वो भी छह मिनट लंबी। अब इससे दोस्तों कंफर्म हो चुका है कि पठान से तो लंबी होने वाली है, लेकिन दोस्तों फिल्म की कमाई पर सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर फिल्म कमाने कितना वाली है, क्योंकि दोस्तों सब कुछ उसी पर डिपेंड करेगा कि आखिर फिल्म जाएगी कहां और स्टैंड कहां करेगी। तो दोस्तों अगर पहले दिन की बात करें तो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में जिस तरीके का इसका क्रेज है उससे ये तो कंफर्म हो चुका है कि इंडिया और ओवरऑल कलेक्शन बना लिया जाए तो करीब यहाँ पर दोस्तों सौ करोड़ के ऊपर तो निकल जाएगा। लेकिन अब एग्जैक्ट फिगर की तरफ अगर नजर डालें तो यहाँ पर दोस्तों डे वन में अगर हम advance booking को देखें और जिस तरीके से कलेक्शन करती है भाईजान की फिल्म है उसको मिला लें तो डे वन में केवल इंडिया नेट कलेक्शन करीब पचहत्तर से अस्सी करोड़ के बीच का हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, केवल इंडिया नेट कलेक्शन। वहीं अगर दोस्तों ओवरसीज कलेक्शन को भी मिला लिया जाए, जिस तरीके से advance booking दिख रही है मिडिल ईस्ट कंट्रीज में, जिस तरीके से सात बजे के मॉर्निंग शोज रखे जा रहे हैं, उससे कंफर्म हो जाता है दोस्तों कि ये फिल्म अपने पहले दिन यहां पर दोस्तों करीब पचास से साठ करोड़ का बिजनेस कर सकती है। और इस तरीके से दोस्तों इंडिया नेट कलेक्शन और ओवरसीज कलेक्शन को मिला लिया जाए तो करीब दोस्तों फिल्म एक सौ पैंतीस से चालीस करोड़ की कमाई कर पाएगी। ध्यान रहे ये बात कि अगर ये फिल्म दोस्तों एक सौ पचास करोड़ को टच करती है तो दो हज़ार तेईस की हाईएस्ट ओपनिंग ग्रॉसिंग फिल्म बन जाएगी, जो कि सलमान और भाईजान के फैंस के लिए एक अच्छी खबर होगी, क्योंकि जिस तरीके से अभी लियो ने एक बड़ा रिकॉर्ड सेट किया है डेढ़ सौ करोड़ की ओपनिंग का, एक सौ अड़तालीस करोड़ की ओपनिंग का, वही रिकॉर्ड भाईजान सेट करना चाहेंगे। लेकिन उसके लिए उनके फैंस को यहां पर दोस्तों भारी मात्रा में पहले दिन फिल्म को जाकर देखना होगा, तभी जाकर ये रिकॉर्ड टूटेगा। आप कमेंट करके बताइए कि क्या लियो का जो रिकॉर्ड है वो सलमान भाईजान तोड़ पाएंगे और पहली फिल्म पहले दिन उनका कितना कमाई कर पाएगी। कमेंट करके अपनी उनकी कमाई का नंबर बताइए। बाकी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।